फिल्म की कहानी कुछ इस तरह से है। रेमी, एक चूहा जो एक पाँच सितारा फ्रांसीसी रेस्तरां में रसोइये के रूप में काम करने का सपना देखने की हिम्मत करता है, फिल्म का नायक है। लिंग्विनी और रेमी ने पेरिस में सर्वश्रेष्ठ शेफ बनने के लिए अपना रचनात्मक मार्ग तैयार किया। रेमी को हमेशा गंध की गहरी भावना रही है, जो चूहे के लिए बेहद अद्वितीय है। वह एक बढ़िया भोजन रेस्तरां में रसोइया बनना चाहता है। रेमी के विचार दुनिया के सबसे चूहे से भरे उद्योग में सफल होने की कोशिश करने की स्पष्ट कठिनाइयों से भरे हुए हैं और एक मानक कचरे के ढेर वाली जीवन शैली से संतुष्ट होने के लिए अपने परिवार की सलाह के बावजूद शेफ बनने की धारणाएँ हैं। हालाँकि रेमी को जल्द ही पता चलता है कि रसोई में एक चूहे की खोज खतरनाक रूप से खतरनाक हो सकती है। उनके खाना पकाने के नायक अगस्तु ने प्रसिद्ध रूप से एक मंत्र गढ़ा, एनीवन कैन कुक रेमी की आजीवन प्रेरणा रही है। लैंग्विनी रेस्तरां के बेघर कचरा कलेक्टर, जो अपनी नौकरी खोने वाला है, रेमी को एक दोस्त प्रदान करता है ताकि वह विश्वास कर सके कि उसे क्या चाहिए, ठीक वैसे ही जैसे उसकी इच्छाएँ आग की लपटों में जलती है। अब जब उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं बचा है, तो रेमी और लिंग्विनी ने एक अत्यधिक अप्रत्याशित गठबंधन बनाया है, जिसमें लिंग्विनी का अव्यवस्थित शरीर रेमी के कल्पनाशील दिमाग को ट्रिगर करता है, जो पेरिस को अपने सिर पर घुमा देगा और यहाँ से उनकी कहानी का कॉमिक ट्विस्ट, भावनात्मक मोड़ और अप्रत्याशित मोड़ एक अद्भुत यात्रा शुरू करते हैं। जिस व्यक्ति को शुरू में विनाशकारी आलोचना का सामना करना पड़ा, वह एक सुंदर साझेदारी की मदद से एक सुंदर व्यक्तित्व बन जाता है। कचरा डंपर के रूप में अपने काम के पहले दिन लैंगुइनी एक गलती करता है और स्कैनर उसे यह कहकर अपमानित करता है, उसे ले जाओ, कचरा लड़का। क्या आप खाना बना रहे हैं? क्या आप मेरी रसोई में खाना बना रहे हैं? आपको इतनी मूर्खतापूर्ण कोशिश करने की हिम्मत कहाँ से मिली? आपको मेरे द्वारा आकर्षित और संरक्षित किया जाना चाहिए। मैं इसे जारी रखूँगा। मेरा मानना है कि कानून मेरे साथ है। इस बिंदु पर, साथ ही साथ फिल्म के बहुमत के लिए, स्किनर लिंग्विनी के दृष्टिकोण को बदलने के प्रयास में विनाशकारी आलोचना में संलग्न है।
बाद में फिल्म में रेमी की वजह से लैंग्विनी का खाना इतना पॉपुलर हो जाता है कि ग्राहक कुछ भी खाने से मना कर देते हैं, जो लैंग्विनी की रेसिपी में से एक नहीं है। जब ऐसा होता है तो स्किनर को इतनी जलन होती है कि वह काम पर मिलने वाले किसी भी अवसर का लाभ उठाते हुए लिंग्विनी पर अपनी क्षमताओं के स्रोत के बारे में झूठ बोलने का आरोप लगाता है। एक सुबह जब वह कार्यालय में प्रवेश करता है तो स्किनर खुशी से लिंग्विनी का स्वागत करता है और कहता है, नरक में आपका स्वागत है। और इसका मतलब है कि बाकी दिन उसके अपमान और हिंसा में बिताया जाएगा। सारांश में, अधिकांश, यदि सभी नहीं, लैंगुइनी और यहाँ तक कि रसोई के बाकी कर्मचारियों के प्रति स्किनर के कार्य, यदि सभी नहीं, तो पूरी तरह से विनाशकारी आलोचना या एक कमजोर व्यक्ति के प्रति एक शक्तिशाली व्यक्ति के दृष्टिकोण की धारणा के अनुरूप है। अपने गुस्से में लिंग्विनी तुरंत रेमी और रेमी के चूहे के परिवार और दोस्तों को रसोई से बाहर फेंक देता है, जब उन्हें पता चलता है कि रेमी ने उन सभी को अपना भोजन लेने के लिए रसोई में जाने दिया है। फिर अपने गुस्से में रेमी लिंग्विनी की उस रात नहीं करता है जब एंटोन ईगो गुस्तिव के नए मेनू की जांच करने के लिए आ रहा है। देर रात तक पहुंचने पर जब उसे काम करना था, रेमी ने एक और तरह की बेईमानी दिखाई। हालांकि रेमी को पता चलता है कि उस रात अपने काल्पनिक दोस्त गुस्टो से बात करने के बाद उसके दोस्त लिंग्विनी को उसकी मदद की आवश्यकता होगी। वह फिर लिंग्विनी की मदद करने के लिए जल्दी से लौटता है। जिस रात एंटोन ईगो नए मेनू की समीक्षा करने वाला है, लिंग्विनी के सभी कर्मचारी यह जानने के बाद लिंग्विनी छोड़ देते हैं कि एक चूहा रेस्तरां के नए स्वादिष्ट खाद्य पदार्थों के लिए जिम्मेदार है। हालांकि जब ऐसा होता है तो न केवल रेमी लिंग्विनी की सहायता के लिए आता है, यानी जब रेमी और लिंग्विनी अपनी दोस्ती को पुनर्जीवित करते हैं, जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है, बल्कि रेमी की पूरी चूहा कॉलोनी और कोलेट भी उसकी मदद करते हैं। ये लोग लिंग्विनी को उस रात आने वाले ग्राहकों की सेवा करने में मदद करने के लिए शामिल होते हैं। अंत में ऐसा लगता है कि रेमी, स्किनर, लैंग्विनी, कोलेट और बाकी सहित चूहा कॉलोनी का प्रत्येक सदस्य काम पर आने वाली तनावपूर्ण स्थितियों से निपटने का एक विशेष तरीका अपनाता है, जिनमें से कुछ रचनात्मक और कुछ हानिकारक हैं।
ratatouille दर्शकों को इस बात की एक सुखद झलक देता है कि कैसे पात्र प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से वास्तविक जीवन के कार्यकर्ता बन जाते हैं, दैनिक आधार पर सामना की जाने वाली चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से निपटते हैं, भले ही यह बेईमान हो या आज्ञाकारी रूप से प्रदर्शन किया गया हो। इसलिए कहानी हमें सिखाती है कि कोई भी अपने सपनों को प्राप्त कर सकता है, लेकिन सच्ची दोस्ती, टीम वर्क और सकारात्मक प्रेरणा किसी के जीवन में एक महत्वपूर्ण सबक निभाती है। आप इस फिल्म से क्या सीखते हैं?